लखनो आए तो मिली मुस्कुराने की वजह भी और साथ ही मुस्कुराने पर सदा भी सुना था मेडिकल में अपनी मुहबत नहीं बलकी जखमों से लिकाह करना होगा पर अगर ऐसे हम सफर हमेशा साथ रही तो साहिब कुपूल है दस नभ्य की चाट खाना, एस्परैंजा के लिए रात भर तैयारी करना फिर अगले दिन क्लास में जब्किया लेना और प्रॉफ के वक्त अपनी खस्ता हालत पर खुदी ही घंटों तक हसना सोचा नहीं था कभी ऐसा वक्त होगी कि पहले उद्भव का आगास हुआ दो हजार अठारा में शुरुआत हुई एक नए सिल्सिली की फिर अगले साल आये हमारे दादा बैच का बर्चस्व बढ़ा बस थोड़ा सा जादा फिर बारियाई उनकी जिनोंने हमें इस लाड़क बना रहा है जिससे हम आज ख़ब आते हैं वो सब उनने करके दिखा रहे हैं खुद दद सहकर हमें सहल लगा है एक साल पीट गया हमें लखनों के नवाब बने एक देसबरी सी थी सब कुछ करने की और उसी भाग दोड़ में हमारे नए नवाब सारी कवा गए जनाब कभी पता ही नहींगे कर दोड़ आते हैं करते हैं